केरल के कोल्लम सेंटर में नीट परीक्षा से पहले तलाशी के दौरान जबरदस्ती से कुछ छात्राओं के अंडरगार्मेंट्स उतरवाने का मामला लगातार सुर्खियां बटोर रहा है। इस मामले ने अब तूल पकड़ना भी शुरू कर दिया है। देश में इस घटना को शर्मनाक बताकर विरोध प्रदर्शन भी किया जा रहा है। इस घटना के विरोध में केरल में जोरदार प्रदर्शन हो रहा है। कई छात्रों ने हंगामा करते हुए कॉलेज में तोड़फोड़ की, जिसके बाद इस मामले में अब केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय को भी कूदना पड़ा है। मामले के विवादों में आने के बाद अब नेशनल टेस्टिंग एजेंसी एनटीए ने जांच के आदेश दिए हैं और फैक्ट फाइंडिंग टीम भी गठित कर दी है। छात्राओं के अंडरगार्मेंट्स उतरवाए जाने को लेकर अब तक पांच महिलाओं को गिरफ्तार किया जा चुका है। जानकारी के अनुसार गिरफ्तार महिलाओं में से तीन को एनटीए ने एक एजेंसी से किराए पर हायर किया था, जबकि दो महिलाएं कोल्लम के उस शैक्षणिक संस्थान के लिए काम करती हैं। इस मामले में जानकारी सामने आई है कि जांच कर रहे लोगों को कथित तौर पर छात्राओं के अंडरगार्मेंट्स में लगे मेटल के हुक से आपत्ति थी। वहीं केंद्रीय शिक्षा मंत्रालय ने कहा कि विदेश और संसदीय मामलों के राज्य मंत्री वी मुरलीधरन और केरल के अन्य जनप्रतिनिधियों ने इस संबंध में शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान से मुलाकात की है। इस बारे में केरल की शिक्षा और सामाजिक न्याय मंत्री डॉक्टर आर बिंदु ने भी केंद्रीय शिक्षा मंत्री को एक पत्र लिखा है। आपको बता दें कि ये मामला तब सुर्खियों में आया जब 17 साल की छात्रा ने शिकायत दर्ज करवाते हुए ये आरोप लगाया कि रविवार को नीट परीक्षा से पहले तलाशी के दौरान उसे इनरवियर हटाने के लिए कहा गया था, जिसके बाद केरल पुलिस ने शिकायत के आधार पर मामला दर्ज कर लिया। केरल पुलिस ने नीट परीक्षा में छात्राओं से अंतर्वस्त्र उतरवाने के मामले में आईपीसी की धारा तीन सौ चौवन व पाँच सौ नौ के तहत केस दर्ज कर लिया है और पांच महिलाओं को गिरफ्तार कर लिया। पुलिस इन सभी से पूछताछ कर रही है।